आ रही है टाटा BLACKBIRD. जी हाँ दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनियों में से एक टाटा मोटर्स जल्द ही देश में एक नई mid size SUV car Blackbird पेश करने की तैयारी में है। हाल ही में एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें बताया गया है कि कंपनी ने इस कार पर काम भी शुरू कर दिया है। टाटा की ये नई mid size SUV Blackbird company के लाइनअप में नेक्सॉन और हैरियर के बीच में पोजीशन की जाएगी। कंपनी इस नई मिड साइज SUV के जरिए ह्युंडई की लोकप्रिय mid size SUV car Creta को टक्कर देगी। कार के आगे की जानकारी बताने से पहले हम चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel Real Auto News को Subscribe कर दें और साथ ही साथ बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द आपको हमारी वीडियो की जानकारी मिल जाए। दोस्तों, कार के डिज़ाइन की बात करें तो टाटा BLACKBIRD में स्लोपिंग रूफ लाइन, आक्रामक शोल्डर लाइन और डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिलेंगे। इसमें एलईडी डीआरएलएस हेडलैम्प है। इसकी लंबाई चार हज़ार तीन सौ अंठावन मिलीमीटर है, चौड़ाई एक हज़ार आठ सौ तीस मिलीमीटर और ऊंचाई एक हज़ार छह सौ सत्तर मिलीमीटर है। इसका व्हील बेस 2630 मिलीमीटर है। बात करें इसके इंटीरियर की तो इसमें एयर वेंटिलेशन वाली सीट्स हैं। इसमें 10 इंच का एलईडी इंफोटेनमेंट स्क्रीन होगा जो कि एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले के साथ मिलेगा। Wireless mobile phone charging, Bluetooth और यूएसबी इस्तेमाल करने की सुविधा भी दी गई है। इस कार में पाँच लोगों के बैठने के हिसाब से सीट्स दी गई हैं। छः जेबीएल स्पीकर्स हैं, सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन जैसी सुविधाएं भी हैं। इस गाड़ी में दो तरह के इंजन हैं, जिसमें पहला डेढ़ लीटर का डीजल इंजन और दूसरा डेढ़ लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन है, जो कि इस कार को काफ़ी अलग बनाता है। सेफ्टी फीचर्स में वैसे तो टाटा को टक्कर देना काफ़ी मुश्किल है। इस कार की सेफ्टी को भी टाटा ने अपनी पुरानी कारों की तरह बरकरार रखा है। इसमें कंपनी आपको 360 कैमरा ऑफर करने जा रही है। इसके साथ साथ इसमें छः एयर बैग्स होंगे और रियल टाइम कैमरा व्यू जैसे फीचर्स भी मिलेंगे। इस कार की कीमत की बात करें तो इसकी लॉन्चिंग पाँच लाख चौदह हज़ार के शुरुआती कीमत के साथ हो सकती है। बात करें इसके लॉन्चिंग डेट की तो इसको 2022 में कभी भी लॉन्च किया जा सकता है। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को Subscribe करना।